प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से viksit bharat sankalp yatra के लाभार्थियों से संवाद किया। देश भर से viksit bharat sankalp yatra के हजारों लाभार्थी इस आयोजन में शामिल हुए। viksit bharat sankalp yatra देश भर में निकाली जा रही है, जिसका उद्देश्य सरकार की प्रमुख योजनाओं में परिपूर्णता हासिल करना है और इसके तहत ये सुनिश्चित किया जाएगा कि इन योजनाओं का लाभ सभी लक्षित लाभार्थियों तक समयबद्ध तरीके से पहुंचे।
जब गारंटी वाली गाड़ी आपके इलाके में आई तो सामान्य जो हमारे किसान हैं, गांव के लोग हैं, गरीब परिवार के लोग हैं, उन सबको उसमें से क्या मैसेज गया है, क्या लग रहा है, माहौल क्या है?
मैसेज सर अच्छा, अच्छा है। जैसे आप अ, पिछले पिछले किसानों से बातचीत में भी बोल रहे थे कि अभी हमें ऑर्गेनिक की तरफ जाना चाहिए और ये जो केमिकल्स हैं, खाद वगैरह, इनमें कमी करनी चाहिए, वो सारा सर हो पाएगा। अभी किसान को विश्वास हो रहा है कि उसको मदद मिलेगी। जैसे मैंने आपसे विनती किया है कि बहुत सारी चीजें मिल रही हैं, मगर अपेक्षाएं और भी बढ़ गई हैं कि और भी मिलेंगी, क्योंकि आप हैं तो मुमकिन है।
नहीं, हम हैं इसीलिए तो मुमकिन है, क्योंकि मुमकिन इसलिए होता है कि आप लोग मेरी बात मानते हैं। जिस दिन आप मेरी बात नहीं मानोगे तो कुछ भी मुमकिन नहीं है। और मैं बार-बार कहता हूं कि अब हम पानी कम उपयोग करने वाली खेती करें, हम फर्टिलाइजर का दुरुपयोग न करें, केमिकल का दुरुपयोग न करें। ये जितना ज़्यादा हम संयम रखेंगे तो गुरु नानक देव जी ने हमको धरती माता की पूजा करने के लिए जो कहा है ना, हमारे गुरुओं ने जो सीख दी है, वो सीख पर हमें खेती करनी चाहिए। और मैं तो मानता हूँ खेती के लिए गुरु नानक देव जी ने जो प्रयोग किए हैं वो सबसे उत्तम प्रयोग है।
प्रधानमंत्री ने अपने संबोधन में कहा कि viksit bharat sankalp yatra का सबसे बड़ा मकसद सरकारी योजनाओं का लाभ वंचितों तक पहुंचाना है। उन्होंने बताया कि मोदी की गारंटी की गाड़ी गांव-गांव जा रही है और लोगों तक पहुंचना सरकार अपना दायित्व समझती है।
छोटी-छोटी जरूरतों का ये संघर्ष देश में गरीबों को, किसानों को, महिलाओं को और युवाओं में, इन लोगों को सबसे अधिक रहा है। हमारी सरकार चाहती है कि वर्तमान और भावी पीढ़ियों को वैसा जीवन जीना न पड़े। आपके पूर्वजों को जो मुसीबतें झेलनी पड़ी, आपके बुजुर्गों को जो कठिनाइयां झेलनी पड़ी, वो आपको झेलनी न पड़े, यही मकसद से हम इतनी मेहनत कर रहे हैं।
केंद्रीय सूचना एवं प्रसारण मंत्री अनुराग सिंह ठाकुर ने कहा है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की सरकार में गरीब कल्याण की कई योजनाएं चलाई गईं। कांग्रेस जो कार्य 70 वर्षों में नहीं कर पाई, उससे ज्यादा मोदी सरकार ने 10 वर्षों में किया है। उन्होंने कहा कि देश में हर वंचित को उसका हक मिले, इसके लिए viksit bharat sankalp yatra चलाई गई है।
मोदी जी की सरकार में गरीब कल्याण की अनेकों अनेक योजनाएं चली। जो कांग्रेस 60 वर्षों में नहीं कर पाई, वो मोदी सरकार ने 10 वर्ष में उसे कई गुना ज्यादा किया। 70 साल में छिहत्तर, चौहत्तर एयरपोर्ट थे, हमने 76 नए एयरपोर्ट बनाकर दे दिए। पिछले 70 साल में मात्र 7 एम्स थे, हमने 16 नए एम्स बनाकर दिए। पिछले 70 साल में 3,20,000 किलोमीटर सड़कें थे, हमने 4 लाख किलोमीटर ग्रामीण सड़कें बनाई। फिर 90,000 नेशनल हाईवे थे, 90,000 किलोमीटर, अब वो बढ़कर 1,50,000 किलोमीटर हो गए। इसी तरह से ही मेडिकल कॉलेज हर जिले में एक बना दिया। कांग्रेस जो सपनों में भी नहीं सोच सकती थी, उसको साकार करने का काम, संकल्प से सिद्धि का काम मोदी सरकार ने किया। और अब भी मोदी सरकार ये चाहती है कि हर उस वंचित तक जो उसका हक था वो मिले, इसलिए देश भर में viksit bharat sankalp yatra चलाई गई है।
तो घर घर तक पहुंच रही हैं सरकारी योजनाएं। रुकेंगे एक छोटे से ब्रेक के लिए, जल्द हाजिर होते हैं।